हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो ये समसामयिकी घटना चक्र का करंट अफेयर का बुक है, जो मासिक करंट अफेयर है और ये January माह का कंप्लीट करंट अफेयर है। तो इस करंट अफेयर का कल हमने एक वीडियो अपलोड किया था, जो हमारा टॉपिक था पद्म पुरस्कार जो दिए गए हैं उसके लिस्ट थे, जिसको मैंने कल कवर कर दिया था 2022 का। तो आप लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखा है तो playlist में डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, आप लोग जाके वहाँ से देख सकते हैं। और मैंने इसका playlist भी बना दिया है, आप लोगों को वहाँ पे पूरे January माह का playlist में करंट अफेयर मिल जाएगा। और जो लोग edu teria से करंट अफेयर देखना चाहते हैं तो 2021 का कंप्लीट करंट अफेयर उसका भी playlist हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप लोगों को लिंक उसका, वहाँ से आप लोग 2021 का करंट अफेयर कंप्लीट देख सकते हैं। और Bpsc स्टूडेंट वाले के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है अभी करंट अफेयर। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो आज हम करने वाले हैं वो हमारा है चर्चित व्यक्ति से संबंधित, इसे हम देखते हैं। और वीडियो हम बहुत छोटा बनाते हैं ताकि आप लोग बोर ना हो और देखने में भी अच्छा लगे, क्योंकि करंट अफेयर ऐसा चीज़ है कि बहुत आदमी देख नहीं पाते हैं, बोर हो जाते हैं। तो बोरिंग नहीं होना है, छोटा छोटा टॉपिक है, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले चर्चित पुरस्कार की बात करते हैं, सॉरी चर्चित व्यक्ति की बात करते हैं। तो इसमें बिरजू महाराज, बिरजू महाराज अभी चर्चा में रहे हैं काफ़ी, ये आप लोगों को पता होगा ये क्या थे। तो ये प्रसिद्ध कथक नर्तक थे जिनका निधन हो गया है 17 January 2022 को। कब हुआ है? 17 January को हो गया। और यह उनका वास्तविक नाम था बृजमोहन नाथ मिश्रा। क्या नाम था इनका वास्तविक नाम? बृजमोहन नाथ मिश्रा। और इनका जन्म हुआ था 4 फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को। और ये तत्कालीन हांडिया, जो वर्तमान में प्रयागराज जिले में है, एक तहसील यूनाइटेड प्रोविंसेस ब्रिटिश इंडिया में हुआ था, ठीक है। और इनके बारे में कुछ दिया हुआ है, इसे पढ़ते हैं। यह कथक नर्तकों के महाराज परिवार के वंशज रहे हैं और यह लखनऊ कलका बिंदानी घराना से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार वर्ष 1986 में पद्म विभूषण पुरस्कार, उन्नीस सौ सतासी में कालिदास सम्मान और 2000 में लता मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और इसके अलावा उन्हें राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। और उन्होंने 2012 में उन्नाई कनाथु फिल्म जो विश्व रूपम में कोरियोग्राफी के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्रदान किया गया था। किसे? बिरजू भाई को। उसके बाद है बिरजू महाराज जी को। वर्ष 2016 में उन्हें फिल्म बाजीराव मस्तानी के गाने मोहे रंग दो लाल को कोरियोग्राफर की फिल्म में फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इन्हें आप लोग जरूर याद रखेंगे और इनके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेंगे कि कौन कौन पुरस्कार दिया गया था या किस मूवी में इन्होंने अपना कोरियोग्राफर किया था। उसके बाद है doctor S Somanathan. Doctor S Somanath, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि हाल फिलहाल का न्यूज है। ये प्रसिद्ध रॉकेट वैज्ञानिक है, पता है, ये भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के नए अध्यक्ष बने हैं। कौन? Doctor S Somnath. और इन्होंने 14 January 2022 को अपना पदभार संभाला है और इनका कार्यकाल तीन वर्ष का होगा। इससे पूर्व वो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र थुम्बा तिरुवनंतपुरम केरल के निदेशक थे। इस पद पर उन्होंने डॉक्टर के सिवन का स्थान लिया है। इससे पहले कौन थे? के सिवन थे।
उर्जित पटेल। उर्जित पटेल आरबीआई के पूर्व गवर्नर और बीजिंग चीन में स्थित एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक यानी शॉर्ट में जिसे एआईआईबी के उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है और 9 जनवरी 2022 को कार्यभार ये संभाले हैं और इनका कार्य तीन वर्ष का होगा। कौन? उर्जित पटेल। ये आरबीआई आरबीआई के पूर्व गवर्नर भी रह चुके हैं। उसके बाद अभी वर्तमान में कौन है? उर्जित पटेल। आ, उसके बाद है सॉरी वर्तमान में कौन है? शक्तिकांत दास। उर्जित पटेल मिस्टेक से निकल गया। और इनका कार्यकाल तीन वर्ष का होगा। ये क्या बने हैं? बीजिंग चीन में स्थित एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के उपाध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। और वर्तमान में यह National Institute of Public Finance and Policy के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में Institute of Public Finance and Policy के अध्यक्ष हैं। अब बात करते हैं झांग मिंग की। झांग मिंग कौन है? झांग मिंग जो है वो चीन के वरिष्ठ राजनयिक शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ के नए महासचिव के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं कब? बाईस, सॉरी, जनवरी 2022 को। कौन है ये? चीन के वरिष्ठ राजनयिक हैं और एससीओ के महासचिव हैं। अब बात करते हैं सिडनी पोइटियर को। सिडनी पोइटियर ये जो है बहमासा मूल के प्रसिद्ध अमेरिकी अभिनेता का निधन हो गया है। सिडनी पोइटियर इनका निधन हो गया है और ये 6 जनवरी 2022 को। और वर्ष उन्नीस में इन्हें ऑस्कर जीतने वाले पहले अश्वत्थ अभिनेता के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने To Sir with the Love, In the Heat of the Night और Guess Who's Coming to Dinner जैसी शानदार फ़िल्मों में काम किया है। ये सब इनकी फ़िल्म है तो इनका फ़िल्म का भी नाम एक बार आप लोग देख लीजिएगा। To Sir with the Love, next है In the Heat of the Night और तीसरा है Guess Who's Coming to Dinner. ये सारी फ़िल्म किसकी है? ये सारी फ़िल्म सिडनी पोइटियर की, मतलब इस फ़िल्म में इन्होंने काम किया था। उसके बाद है T S Tirumurti. T S Tirumurti ये संयुक्त राष्ट्र में भारत में अस्थायी प्रतिनिधित्व है और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, जिसे शॉर्ट में यूएनएससी बोलते हैं, कि आतंकवाद विरोधी समिति के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। कौन? टी एस त्रिमूर्ति, जनवरी 2022 में। नेक्स्ट है सिंधुताई सपकाल। सिंधुताई सपकाल जो है ये प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्त्री का निधन हो गया है 4 जनवरी 2022 को और यह महाराष्ट्र की मदर टेरेसा कही जाती थी। तो महाराष्ट्र की मदर टेरेसा किसे कहा जाता था? सिंधुताई सपकाल की। और यह प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्त्री है, मतलब थी, जिनका क्या हुआ? मृत्यु हो गया। अब है हरप्रीत चंडी। हरप्रीत चंडी भारतीय मूल की ब्रिटिश फिजियोथेरेपिस्ट और दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिका के अकेले यात्रा करने वाली पहली भारतवंशी एवं अश्वेत महिला बनी हरप्रीत चंडी। वीवीआई है ये और जनवरी 2022 का ये न्यूज है। उसके बाद है, यहाँ देखते हैं, यह उत्तर पूर्व इंग्लैंड में ब्रिटिश सेना की मेडिकल रेजिमेंट में कार्यरत हैं। अग, अगला है अलका मित्तल।
अलका मित्तल सार्वजनिक क्षेत्र की oil and natural gases corporation limited यानी ओएनजीसी की अंतरिम अध्यक्ष एवं प्रबंधक निदेशक नियुक्त हुई है तीन January 2022 को। और वह देश की सबसे बड़ी तेल और गैस उत्पादक कंपनी का नेतृत्व करने वाली पहली महिला है। तो पहली महिला है तो वीवीआई है ही तो इसे आप लोग याद रखेंगे। विनोद कन्नन। विनोद कन्नन जो है ये टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड और सिंगापुर एयरलाइंस के संयुक्त उद्यम विस्तारा एयरलाइंस के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ के रूप में पदग्रहण किए हैं एक January 2022 को। नेक्स्ट है B S Pathania. B S Pathania जो है भारतीय तटरक्षक बल के चौबीसवें महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं इकतीस दिसंबर 2021 को। बी एस पठानिया भारतीय तटरक्षक बल के कैमे नंबर के हैं? चौबीसवें नंबर के। नेक्स्ट है विनय कुमार त्रिपाठी। ये रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त हुए हैं इकतीस दिसंबर 2021 को। ये भी वीवीआई है, विनय कुमार त्रिपाठी। कौन बने हैं? रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ, और उनका कार्यकाल दिसंबर 2022 तक रहेगा। नेक्स्ट है दुर्गा शंकर मिश्रा। ये उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं जो 30 दिसंबर 2021 को, और इस पद पर इन्होंने आर के तिवारी का स्थान लिया है। तो इससे पहले कौन थे ये भी दे दिया है, आर के तिवारी। नेक्स्ट है अतुल कुमार गोयल। अतुल कुमार गोयल जो है ये पंजाब नेशनल बैंक यानी पीएनबी का प्रबंधक निदेशक यानी एमडी एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी कहें तो सीईओ नियुक्त हुए हैं और 28 दिसंबर 2021 को। नेक्स्ट है अजरा जिया। अजरा जिया जो है ये भारतीय मूल की अमेरिकी राजनयिक हैं और तिब्बती मुद्दों के लिए अमेरिका की विशेष संयोजक बनी हैं दिसंबर 2021 में, और उन्हें तिब्बत पर एक समझौते के लिए चीन और दलाई लामा या उनके प्रतिनिधियों के बीच ठोस बातचीत को आगे बढ़ाने का काम सौंपा गया है अजरा जिया को। नेक्स्ट है अतुल दिनकर राणे। अतुल दिनकर राणे। अतुल दिनकर राणे जो है ये डीआरडीओ के प्रमुख वैज्ञानिक, किसके? डीआरडीओ के, और ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड के नए महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं 20 दिसंबर 2021 को। नेक्स्ट है न्यायमूर्ति गिरीश ठकोरलाल नानावटी। ये उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश का निधन हो गया है 18 दिसंबर 2021 को। आगे देखते हैं। अगला है वो वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से 2000 तक उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश रहे हैं। कौन? तो इनका नाम श्री न्यायमूर्ति गिरीश ठकोरलाल नानावटी, और उन्होंने वर्ष 2002 में गोधरा कांड तथा उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों की जांच की थी। नेक्स्ट है गैब्रियल गैब्रियल बोरिक। ये वामपंथी नेता हैं और चिली के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं दिसंबर 2021 में, 19 दिसंबर 2021 को। 35 वर्ष की आयु में राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल करने का सबसे युवा नेता कौन? गैब्रियल बोरिक। वीवीआई है।
ओलाफ स्कॉल्ज, ये जो है जर्मनी के नए चांसलर के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं ओलाफ स्कॉल्ज 8 दिसंबर 2021 को, और यह वर्ष 2018 से जर्मनी के वाइस चांसलर और वित्त मंत्री रहे हैं और इस पद पर इन्होंने एंजेला मार्कल का स्थान लिया है। इससे पहले एंजेला मार्कल थी। नेक्स्ट है गीता गोपीनाथन, ये जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री और आईएमएफ की उप प्रबंधक निदेशक फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त हुई है दिसंबर 2021 में। और भारतीय अमेरिकी मूल की गीता गोपीनाथन आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री बनने वाली पहली महिला हैं। उसके बाद है पेत्र फियाला। पेत्र फियाला चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं 28 नवंबर 2021 को और इस पद पर इन्होंने एंड्रेज बाबिस का स्थान लिया है। नेक्स्ट है डेसमंड टूटू। डेसमंड टूटू की बात करें तो ये दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद को समाप्त करने वाले प्रमुख नेता का निधन हो गया है। ये कौन थे? तो दक्षिण अफ्रीका में जो रंगभेद हुआ था उसको समाप्त किए थे और 26 दिसंबर 2021 की इनकी मृत्यु हो गई है और उन्नीस सौ चौरासी में इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और उन्हें भारत सरकार द्वारा गांधी शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था डेसमंड टूटू को। अगला देखते हैं अहमद नसीर अल रईसी। ये जो है संयुक्त अरब अमीरात के गृह मंत्रालय में इंस्पेक्टर जनरल अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन इंटरपोल के नए अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। कौन? अहमद नसीर अल रईसी, 25 नवंबर 2021 को और इनका कार्यकाल 4 वर्ष का है। आगे देखते हैं, उसके बाद है चून डू हॉन। ये दक्षिण कोरिया के पूर्व राष्ट्रपति का निधन हो गया 23 नवंबर 2021 को और ये सितंबर 1980 से फरवरी 1988 तक दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति रहे। अगला है प्रोफेसर बिमल पटेल। ये राष्ट्रीय सुरक्षा विश्वविद्यालय के कुलपति और भारतीय राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड के सदस्य रहे हैं और अंतर्राष्ट्रीय विधि आयोग में निर्वाचित हुए कब? नवंबर 2021 में। उनका कार्यकाल 1 जनवरी 2023 से शुरू होकर 5 वर्ष का होगा। शीलवर्धन सिंह, ये केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ के महानिदेशक महानिदेशक बने हैं। कौन? शीलवर्धन सिंह, 15 नवंबर 2021 को। अब है एडमिरल आर हरि कुमार, ये देश के नौसेना प्रमुख का पदभार ग्रहण किए हैं 30 नवंबर 2021 को और इस पद पर उन्होंने एडमिरल करमबीर सिंह का स्थान लिया है। अब है अन्य चर्चित व्यक्ति, तो देखते हैं यहाँ पे अजय कुमार चौधरी, ये आरबीआई के नए कार्यपाल निदेशक यानी ईडी नियुक्त हुए 3 जनवरी 2022 को। डॉक्टर दीपक कुमार, ये भारतीय आरबीआई के नए कार्यपाल निदेशक ईडी नियुक्त हुए 3 जनवरी 2022 को। कैप्टन एमी वन सीमंट, ये अमेरिका विमान वाहक पोत यूएसए अब्राहम लिंकन की कमान संभालने वाली पहली महिला बनी जनवरी 2022 में। ये थोड़ा वीवीआई है। उसके बाद है जी अशोक कुमार, ये राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, ये भी वीवीआई है, के महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किए 3 January 2022 को। प्रवीण कुमार, प्रवीण कुमार जो है भारतीय कॉरपोरेट मामले संस्थान आई आई सी ए के महानिदेशक और सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण किए 30 december 2021 को। नेक्स्ट है अशोक इलुस्वामी, ये भारतीय मूल के व्यक्ति इलेक्ट्रॉनिक वाहन कंपनी टेस्ला की ऑटो पायलट टीम के पहले कर्मचारी बने हैं december 2021 में। राधिका झा, ये एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड की मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त हुए december 2021 में। राधिका झा। अनुपम रे जिनेवा स्थित निरस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में भारत के अगले राजदूत या पीआर के रूप में नियुक्त हुए 29 december 2021 को। आगे देखते हैं। प्रदीप कुमार रावत, ये केंद्र सरकार द्वारा चीन में भारत के नए राजदूत नियुक्त हुए 20 december 2021 को। शरद कुमार मुखर्जी, ये प्रसिद्ध बंगाली कवि और लेखक हैं जिनकी मृत्यु हो गई 21 december 2021 को। अलका उपाध्याय, ये भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किए हैं। बीबीआई है अल्फ अलका उपाध्याय 6 december 2021 को। नेक्स्ट है मैकडेलेना एडरसन, ये स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण की 30 नवंबर 2021 को। नेक्स्ट है गुरमीत बाबा, ये प्रसिद्ध पंजाबी लोक गायिका का मृत्यु हो गया है 21 नवंबर 2021 को, गुरमीत बाबा का। जनरल प्रभु राम शर्मा, ये नेपाल सेना के chief of the army staff और भारतीय सेना के जनरल की मानद उपाधि प्रदान की गई 10 नवंबर 2021 को। प्रमोद चंद्र मोदी, ये केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष, राज्यसभा के नए महासचिव नियुक्त हुए हैं। बलवंत मोरेश्वर पुरंदरे, बाबा साहब पुरंदरे भी कहा जाता है, ये प्रसिद्ध इतिहासकार एवं रंगकर्मी का मृत्यु हो गया 15 नवंबर 2021 को। अतुल करवाल, ये राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी एनडीआरएफ के महानिदेशक का पदभार ग्रहण किए हैं 15 नवंबर 2021 को। नेक्स्ट है डेनियल ब्रुहल, ये स्पेनिश जर्मन अभिनेता, संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम के वैश्विक सद्भावना राजदूत नामित हुए हैं 10 नवंबर 2021 को। अगला है प्रोफेसर कोनेरू रामकृष्ण राव, ये प्रसिद्ध शिक्षाविद एवं दार्शनिक का निधन हो गया 9 नवंबर 2021 को। अनीता आनंद, ये भारतीय मूल की महिला कनाडा की रक्षा मंत्री बनी है 26 अक्टूबर 2021 को। वांग यापिंग, ये अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री बनी, ये वांग यापिंग।
वॉक करके गई है ये, तो ये भी इम्पोर्टेंट है और पहली बार गई है। न्यायमूर्ति अशोक भूषण, उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश, राष्ट्रीय कंपनी विधि अपील अधिकरण के अध्यक्ष का पद पदभार ग्रहण की है न्यायमूर्ति अशोक भूषण किए हैं। अब है न्यायमूर्ति रामलिंगम सुधाकर, ये जो है मणिपुर उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश और राष्ट्रीय कंपनी विधि अधिकरण के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए 28 अक्टूबर 2021 को। तो ये हमारा चर्चित व्यक्ति का लिस्ट था जो यहाँ पे समाप्त होता है। और अगला जो हम करेंगे वो हमारा चर्चित स्थल होगा। उसके बाद एक मिनट, हाँ, चर्चित स्थल, उसके बाद पुरस्कार सम्मान भी करेंगे, फिर ऐसे ऐसे करके धीरे धीरे सारा टॉपिक को हम कवर करेंगे। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।